hello friend, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे, ठीक होंगे और अल्लाह पाक आप सभी को खुश रखे, खैरियत से रखे और अपनी फैमिली के साथ हमेशा खुश रखे। और जो भी मेरी वीडियो देखे अल्लाह पाक उन्हें ढेर सारी खुशियों से नवाजे, आमीन सुम्मा आमीन। तो फ्रेंड, आज भी मैं रोज़ की तरह दस बजे से व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ और सेकंड बार चाय बना रही हूँ। और ये देखिए हमारा चाकू स्टैंड, जो कि है एक बोलने वाला तोता। अभी इसके सेल डाउन हो गए हैं, इसलिए ये इसने बोलना बंद कर दिया है। अभी इसमें हम दूसरे सेल लगाएंगे तो फिर ये बोलना चालू करेगा और इसकी मधुर आवाज़ आप लोगों को सुनाई देगी। अगर हमारे किचन में थोड़ा सा भी शोर होगा तो ये ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगता है, ऑटोमेटिकली ये ज़ोरों से चिल्लाता है। और ये देखिए हमारी चाय बन गई है और अब मैं चाय पी लूँगी। चाय पीने के बाद रोज़ की तरह डेली रूटीन हमारा जो भी घर का काम है वो काम करेंगे और आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। रोज़ के मुकाबले फ्रेंड आप लोगों को हमारा व्लॉग आज का थोड़ा डिफरेंट दिखाई देगा। तो फ्रेंड वो आप खुद देखें कि व्लॉग में क्या डिफरेंट है। और अगर आप लोगों को व्लॉग अच्छा लगे तो लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और प्यारे प्यारे से कमेंट्स भी करें। अब हम ये चाय मुस्तफ़ा को दे देते हैं। मुस्तफ़ा को चाय देने के बाद अब मैं अपनी चाय ले लूँगी और रूम में जाके चाय पीऊँगी। और चाय पीते पीते मैं थोड़ी देर मोबाइल चलाऊँगी, फिर उसके बाद मैं घर के काम करूँगी। चलिए अब हम घर की क्लीनिंग करना स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैंने सोफ़े साफ़ कर लिए थे और ये बेटे की बुकें जो थी सोफ़े पे फैली हुई तो इन्हें मैंने रूम में रख दिया था और सोफ़े अच्छी तरह से साफ़ कर दिए और फिर इसके बाद झाड़ू लगा दी थी। तो फ्रेंड अभी तक तो आप लोग समझ ही गए होंगे कि वीडियो में क्या डिफरेंट है। तो जी हाँ, आप लोग सही सोच रहे हैं, वीडियो में यही डिफरेंट है कि मैं खुद ही दिखाई दे रही हूँ लेकिन हाइड फेस के साथ। अभी तो फ्रेंड मैं हाइड फेस ही वीडियो बनाऊंगी क्योंकि हमारे फैमिली मेम्बर में किसी को भी नहीं पता है कि मैंने यूट्यूब ज्वाइन कर लिया है। और फ्रेंड मैं ये चाहती हूँ कि मेरे जल्द से जल्द सब्सक्राइबर बढ़ जाएं ताकि मैं अपनी पूरी फैमिली को बता सकूं कि मैंने भी यूट्यूब पर अपना एक चैनल बना लिया है और अपनी फैमिली को भी आप लोगों के सामने लेकर आऊं। और मैं ख़ुद भी हाइड फेस वीडियो नहीं बनाऊंगी, ओपन फेस वीडियो बनाना ही स्टार्ट कर दूंगी। तो फ्रेंड इसके लिए मुझे आप लोगों के सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है। आप लोग प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें और मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर फ्रेंड आप लोग मेरी ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाना, आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि आप लोगों का सपोर्ट मुझे मिल जाए और हमारी ये छोटी सी यूट्यूब की फैमिली भी एक दिन बड़ी हो जाए। मैं ये चाहती हूँ फ्रेंड के पहले हमारी यूट्यूब की फैमिली बड़ी हो जाए और फिर उसके बाद हमारे फैमिली मेम्बर इसमें ज्वाइन करें। पहले यूट्यूब से ही मेरे सब्सक्राइबर बढ़ जाएं, इसलिए मैंने किसी को भी अपनी फैमिली में नहीं बताया है। तो आप लोगों से बातें करते करते फ्रेंड घर की क्लीनिंग हो गई है और फिर मैं थोड़ी देर यहाँ पर गैलरी में आके खड़ी हो गई थी और ये ग्रीनरी देखने के लिए देखिए कितनी हरियाली हो रही है यहाँ पर, माशाल्लाह बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है यहाँ पर। तो फ्रेंड आप लोग भी देखिए और इन्जॉय करिए। और अब चलिए छत पे चलते हैं, दस्तरखान को धो लेते हैं। ये बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है और ये डोरमेट है जो गीला हो गया है तो इसे भी सुखा देंगे। तो फ्रेंड चलिए छत पे चलते हैं। और ये देखिए बेटे की स्केटिंग रखी हुई है, ये कभी-कभी छत पे भी स्केटिंग कर लेता है तो इसलिए। और यहाँ पे देखिए चूहे नहीं आए, इसके लिए हमने जुगाड़ करी है। पुरानी जो जीन्स थी उसे हमने लगाई है, लेकिन वो भी चूहों ने खा ली है। और छत पे ज़्यादा धूप नहीं है और मौसम ठीक है, ना ज़्यादा बारिश का मौसम है और ना ज़्यादा धूप है, तो इसलिए मैंने सोचा कि दस्तरखान को मैं ऊपर ही नल में धो लेती हूँ, अच्छे से धुल जाएगा। फैला के उसे छत पे फैला के धो लूँगी तो अच्छे से धुल जाएगा। ये देखिए ज़्यादा धूप नहीं है छत पे। तो फ्रेंड दस्तरखान को मैंने इस तरह से ज़मीन पे फैला दिया था और इसे बर्तन का जो स्क्रबर होता है ना उससे मैंने अच्छी तरह से रगड़ दिया और इसे फिर धो लिया था। दस्तरखान को हमें फ्रेंड बर्तन धोने के साबुन से ही धोना चाहिए, इसलिए कि इसमें तेल वगैरह के दाग लगे होते हैं तो वो बर्तन के साबुन से अच्छी तरह से साफ़ हो जाते हैं। जिस तरह हमारे बर्तनों में से दाग साफ़ हो जाते हैं, इस तरह ये इस पे दस्तरखान पे से भी दाग साफ़ हो जाते हैं। और मैं यूज़ करती हूँ एक्सपर्ट साबुन बर्तनों का, तो वो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। और मैंने उससे ही ये दस्तरखान धोया था जो कि एकदम वाइट हो गया। और फिर नीचे आके देखिए मैंने ये जो रात में फ़िश फ्राई की थी तो मुझे इसे गर्म करना थी, तो फिर मैंने इसे ओवन में रख के इसे गर्म कर ली थी और ये अच्छे तरह से गर्म हो गई थी, इसमें ना ये जली थी और अच्छे से ये गर्म हो गई थी। तो देखिए मैंने इस तरह से इसे रख दिया था। और फ्रेंड कुछ भी चीज़ गर्म करने की होती है जो मैं रात में बनाती हूँ या सुबह बनाती हूँ तो दोपहर में मुझे गर्म करना होती है, तो मैं इसी में रख देती हूँ और पाँच छः मिनट का टाइम सेट कर देती हूँ और ये अच्छे से गर्म हो जाती है। और इस अवन को मैंने एक मॉल से लिया था ऑफ़र में, बहुत ही लो प्राइस में। अब फ्रेंड मैं अपनी वाटर बॉटल को धो लेती हूँ। तो बोतल को धोने के लिए हमें इसे अंदर साबुन नहीं लगाना है, सिर्फ बाहर से इस तरह से कूचे में साबुन लगा के इस तरह से धो लेना है और अंदर हमें इसके साबुन नहीं लगाना है। मिल्टन की बोतल को किस तरह धोते हैं इसकी वीडियो भी मैंने पहले बनाई हुई है, तो फ्रेंड आप लोग मेरी पहले की वीडियो में जाकर देख सकते हैं। बोतल धुल गई है और अब मैं पानी गर्म कर लूँगी। पानी गर्म करके अपनी बोतल में भर लूँगी। फ्रेंड मैं गर्म पानी ही पीती हूँ, अधिकतर मैं गर्म पानी ही पीती हूँ, तो मैं इस तरह अपनी गर्म पानी करके अपनी बोतल में भर लेती हूँ, जो कि एक दो घंटे चल जाता है और फिर फिर दोबारा से गर्म करके बोतल में भर लेती हूँ। और मेरी ये बोतल में बारह से तेरह घंटे तक गर्म पानी रहता है, ठंडा नहीं होता है, इसलिए मैं इसमें भर के रख लेती हूँ। और फ्रेंड इस बोतल की वजह से ही मैंने अपना वेट लॉस किया है। गर्म पानी के साथ मैंने क्या-क्या खाया है और कब कब खाया है, ये सभी पूरी वीडियो आगे जाकर मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताती जाऊंगी। तो इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल पे बने रहें ताकि आप लोग भी अपना वेट लॉस कर सकें। फ्रेंड मैंने अपना वेट लॉस तीन महीने में किया था, तो वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि मैंने किस तरह से अपना वेट लॉस किया था, मैंने क्या-क्या खाया था। और यूट्यूब से भी मैंने बहुत सारी वीडियो सर्च की थी कि क्या खाएं जिससे वज़न घटे, तो मैंने मतलब कौन-कौन सी चीज़ें खाई थी कि जिससे मेरा वेट लॉस हुआ, तो मैं वो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो इसके लिए प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड बच्चों ने बनवाए थे फिर ये सिंपल नूडल, तो इसमें हमने कुछ नहीं डाला है, बच्चों को ज़्यादा कुछ पसंद नहीं है इसमें डला हुआ, तो टमाटर की चटनी और लहसुन की चटनी, हरी मिर्च की चटनी डालकर हमने ये नूडल्स तैयार किए थे। और अब मैं बना रही हूँ bhutte ki sabji, तो जिसके लिए मैंने लिए भुट्टे और भुट्टे के दाने और इनको मैं पीस लूँगी।
इनका हमें बारीक पेस्ट नहीं करना है, दरदरा सा पेस्ट बना लें। और ये देखिए इस तरह से इसका पेस्ट बन गया है। और फिर हमें इसमें तेल ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा तेल डालना है। और ये फ्रेंड sweet corn है, जो अमेरिकन भुट्टे होते हैं ये वो हैं। तो इसकी हम खट्टी मीठी तीखी सी सब्ज़ी बनाएंगे। तो इसके लिए मैं इसमें थोड़ी सी राई, थोड़ी सी राई के दाने डालेंगे और फिर हरी मिर्च और अदरक लहसुन और प्याज का पेस्ट है ये पिसा हुआ, तो इसे डाल देंगे। पाँच से छः मिनट तक इसे हमें तलना है। फ्रेंड आप लोगों ने मेरी कल की वीडियो देखी है या नहीं? अगर नहीं देखी है तो आप उसे भी देखिए, क्योंकि उसमें मैंने पथरी का, जो पथरी होती है पेट में, उसका इलाज बताया है कि आप किस तरह से एक पत्ता खाएं और अपनी पेट की पथरी को गायब कर दें। तो आप लोग उस वीडियो को भी ज़रूर देखें, ताकि आपके पास ही आपके रिलेटिव या जो भी हैं जिसे भी पथरी है तो आप उनकी हेल्प कर सकें और ढेर सारी दुआएं ले सकें ताकि वो ऑपरेशन से बच सकें। और फिर सब्जी में डाल देंगे धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर और नमक। नमक हमें थोड़ा ही डालना है क्योंकि ये खट्टी मीठी तीखी सी सब्जी बना रहे हैं हम, तो इसलिए इसमें नमक ज़्यादा नहीं डालना है। तो फिर इस तरह से हमने मसाला डाल दिया है और मसाले को हमें पाँच से दस मिनट के लिए फ्राई कर लेना है, भून लेना है। और फिर उसके बाद में ये जो भुट्टे हैं पिसे हुए, इसे हमें इसमें ऐड कर देना है। ये देखिए हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर मसाले को भून लेंगे। एक साइड में सब्ज़ी बन रही है तो मैं एक साइड में रोटी बना लूँगी। फ्रेंड मैं हमेशा ऐसा ही करती हूँ कि एक साइड रोटी बनाती हूँ और एक साइड में सब्ज़ी बनाती हूँ, ताकि मेरा काम जल्दी हो जाए। वरना हम रोटी पहले बना लेंगे और फिर सब्ज़ी बाद में बनाएंगे तो हमें वक्त बहुत ज़्यादा लग जाता है। एक घंटे का काम होता है वो दो घंटे में होता है। इसलिए मैं दोनों काम एक साथ करती जाती हूँ, सब्ज़ी भी एक साथ बनाती हूँ और रोटी भी, दोनों चीज़ें मैं एक साथ बनाती हूँ। और अगर कोई ऐसी सब्ज़ी होती है जिसमें हम पूरा फोकस हमारा सब्ज़ी में ही होना चाहिए तो फिर वो मैं सब्ज़ी अकेली बनाती हूँ, फिर रोटी मैं बाद में बना लेती हूँ या पहले ही बना के रख देती हूँ। अगर फ्रेंड आप लोगों ने ये bhutte ki recipe कभी ट्राई नहीं की है तो आप लोग भी इसे ज़रूर से ट्राई करें और ये बहुत ही अच्छी बनेगी, आपके घर में सभी को पसंद आएगी और ख़ास करके बच्चों को, बच्चे भी सोचेंगे कि बहुत ही अच्छी शानदार सब्ज़ी बनाई है, खट्टी मीठी तीखी सी। अभी हम इसमें आखिर में लेमन भी डालेंगे तो जिससे इसमें अच्छा खट्टा मीठा सा टेस्ट आ जाए। खट्टा तो लेमन से आएगा और मीठा ये sweet corn है ही, और तीखा हमने हरी मिर्च और रेड चिली डाली है, इसलिए हरी मिर्च भी हमने इसमें पीस कर डाली है, इसलिए कि इसमें अच्छा तीखा सा फ्लेवर आ जाए, तो इसलिए। अब ये देखिए मैंने इसमें भुट्टे डाल दिए हैं पिसे हुए और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और थोड़ा सा पानी डालकर इसे ढक के रख देना है ताकि ये भुट्टे के जो दाने हैं वो पक जाएं।
तो ये भाप से ही पक जाएंगे, क्योंकि sweet corn को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। जो हमारे देसी भुट्टे होते हैं उन्हें पकने में थोड़ा टाइम लगता है और उनको अगर हम ज़्यादा देर नहीं पकाते हैं तो उसमें एक कच्ची सी आती है खाने में, वो कच्चे लगते हैं खाने में। और ये वाले sweet corn होते हैं तो ये कच्चे नहीं लगते खाने में, इन्हें अगर आप बॉईल करके भी खाएंगे तो भी ये अच्छे लगेंगे। और मैंने इसे है ना स्टील की कढ़ाई में बनाई है तो इसलिए ये थोड़ी थोड़ी इसमें चिपक रही है, वरना अगर हम इसे एल्यूमिनियम की कढ़ाई में बनाएंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी। तो इस तरह से ये इसमें चिपक रही थी थोड़ी थोड़ी, लेकिन हमने इसे स्लो गैस में पकाया है तो फिर ये आसानी से निकल भी रही थी। तो इसलिए फ्रेंड अगर आप लोग इसे बनाएं स्टील की कढ़ाई में तो आप लोग हाई फ्लेम ना रखें गैस की, आपको भी लो फ्लेम रखनी है। और यहाँ पर देखिए मैंने नींबू काट के और इसमें निचोड़ दिए हैं, इस तरह से नींबू डाल दिए हैं इसमें। तो इसमें अब और अच्छा खट्टा मीठा सा फ्लेवर आ जाएगा। और फिर आखिरी में आपको इसमें हरा धनिया भी काट के डाल देना है। सब्ज़ी तो फ्रेंड हमारी हो गई है तैयार, क्योंकि हमारी bhutte ki sabji को बनाने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। 10 से 15 मिनट में bhutte ki sabji बनके तैयार हो जाती है। तो इसलिए अगर आप भी सोच रहे हैं कि हमें जल्द जल्द कुछ बनाना है तो आप अभी सीज़न भी है भुट्टे का, तो आप भुट्टे लेकर आइए और फटाफट से आप सब्ज़ी बनाइए और फटाफट आप डिनर करिए। और रोटी भी बनने वाली है, रोटी भी थोड़ी बची है। और फ्रेंड आप लोगों को हमारी बकबक से छुटकारा मिलने वाला है। फ्रेंड अगर आप लोगों को हमारी बकबक अच्छी लगी तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। और फ्रेंड अगर आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो आप लोग उसमें एक प्यारा सा कमेंट्स भी ज़रूर करें, ताकि मैं आप लोगों को thank you बोलूं चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। तो चलिए फ्रेंड अब कल मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।